न्यू जजमेंट्स की नई सीरीज़ पे नेक्स्ट वीडियो लेकर एक बार फिर आपके समक्ष उपस्थित हैं। आज के वीडियो में चर्चा करेंगे S C S T act 1989 की जो रिसेंट अमेंडमेंट्स हैं उनकी और उसके साथ जुड़े हुए केस लॉस की। तो आइए बिना देरी शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। गुरुजी S C S T act 1989 और कुछ रिसेंट जजमेंट्स ने एक आम इंसान के मन में बहुत सारे डाउट्स क्रिएट किए हैं। जैसे कि क्या ये जो अमेंडमेंट्स आई हैं, क्या उसके बाद किसी भी जनरल कैटेगरी के व्यक्ति को S C S T act के किसी झूठे केस में इम्प्लीकेट किया जा सकता है, और क्या अब उसके पास कोई भी राइट नहीं है? गुरुजी, अगर एनिमिटी निकालने के लिए देखा जाए, अगर विंडिक्टिव तरीके से किसी व्यक्ति को थोड़ी ही देर के लिए, मान लीजिए एक घंटे के लिए भी पुलिस अरेस्ट करके जेल भेज देती है, तो उस व्यक्ति की रेपुटेशन सोसाइटी में बिल्कुल तार तार हो जाएगी। बाद में फिर चाहे उसे बेल मिल जाए या एक्विटल हो जाए, तो कौन अखबार पढ़ता है या न्यूज़पेपर या जजमेंट्स, किसके पास इतना टाइम होता है?
हम्म भाई चतुर, देखो तुम्हारी बात यहाँ पर बिल्कुल ठीक है और रिसेंटली ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ही नहीं बल्कि ऑन, कुछ ऑनरेबल हाई कोर्ट्स ने भी इस मुद्दे को उठाया और उन्होंने इस विषय पर चर्चा की और आज हम इसी के बारे में इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। चतुर देखो, हिंदू धर्म जो एक वे ऑफ लाइफ था, समय के साथ साथ उसमें कुछ लोगों ने अपने वेस्टर्न इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए कई कुरीतियों को उसमें स्थान दे दिया। अनटचेबिलिटी भी उसमें से एक था। उन्होंने अपने वेस्टर्न इंटरेस्ट को पूरा करने के लिए अनटचेबिलिटी को प्रीपेचुएट किया। किंतु हम भारतीयों ने आज़ादी के केवल आठ सौ पचानवे दिनों के भीतर भीतर इसको अपने संविधान के आर्टिकल 17 के तहत यानी कि फंडामेंटल राइट के तहत इसको अबॉलिश ही नहीं किया, बल्कि कानून के द्वारा इसको दंडनीय अपराध भी घोषित किया गया। इसके उपरांत चतुर पार्लियामेंट के द्वारा दो लैंडमार्क जो एक्ट्स थे वो अस्तित्व में लाए गए। पहला था protection of civil rights act 1955 और दूसरा था schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989। चतुर S C S T act 1989 के अधीन विक्टिम को काफ़ी प्रोटेक्शंस मिली। यहाँ पर विक्टिम को लगभग आपका गेस्ट ही समझा गया।
नॉर्मल केसेस में विक्टिम प्रोटेक्शन को लेकर चाहे महेंद्र चावला की जो गाइडलाइंस आई हैं, वो बाद में आई हैं, लेकिन S C S T act में विक्टिम की रिहेबिलिटेशन, कंपनसेशन, आने जाने का खर्चा, सोशल सिक्योरिटी, हर जो आस्पेक्ट था वो इस कानून के अधीन, इस एक्ट के अधीन जो था वो कवर किया गया। तो इस तरह से यह एक बेहतरीन कानून है। चतुर हिंदुओं को डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी के अधीन अलग-अलग जातियों में बाँध दिया गया। जाति प्रथा का यहाँ से उद्गम हुआ। कभी जब लुहार का बेटा लुहार हुआ करता था तो काम में निपुणता आती थी, लेकिन बाद में वर्क is worship इस वैल्यू के साथ एक सोशल स्टिग्मा जोड़ दिया गया और धीरे-धीरे यह एक कुरीति का रूप धारण करते गया। तो बाद में protection of civil rights act 1955 and S C S T act 1989 जैसे कानून अस्तित्व में आए। और अब इसी के साथ जुड़ी हुई कुछ रिसेंट जजमेंट्स की भी बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे Subhash Kashinath versus state of Maharashtra 2018 case judgment की। अब यहाँ पर सुभाष काशीनाथ के केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 142 का यूज करके कई डायरेक्शंस दी, जैसे कि डायरेक्शन नंबर 3, 4 और 5 इसमें इंपॉर्टेंट थी। अब इन डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग अगर आपको एक पब्लिक सर्वेंट को S C S T act के अंदर उसको आपको अरेस्ट करना है तो उसकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी से आपको परमिशन लेनी होगी। आम व्यक्ति के केस में आपको एसएसपी से परमिशन लेनी होगी और अगर इस एक्ट के अंडर आपको केस रजिस्टर करना है तो मिनिमम सेवन डेज के भीतर आपको इंक्वायरी करनी होगी। किंतु अब यहाँ पर इन तीनों डायरेक्शंस को लेकर खासकर सोसाइटी के वेरियस सेक्शंस में बहुत अप्रोर हुआ। यहाँ पर चतुर गवर्नमेंट जो थी वो बहुत प्रेशर में आ गई और नेक्स्ट ईयर यानी कि 2019 में ही वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक रिव्यू पिटीशन लेकर पहुँच गए। Union of India versus state of Maharashtra 2019 में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट की दलील को स्वीकार करते हुए सुभाष काशीनाथ में जो डायरेक्शंस दी थी जनरल कैटेगरी के लिए उनको रिकॉल कर लिया और आर्टिकल 142 के अधीन जुडिशियल लेजिस्लेचर के द्वारा उन्होंने लेजिस्लेचर के जो प्रेरोगेटिव को इंक्रोच किया था उसको भी डेप्रिकेट कर दिया गया। तीनों डायरेक्शंस को भी ओवर रूल कर दिया गया। इस एक्सटेंट तक सरकार के रिव्यू को मान लिया गया।
चतुर, यहाँ पर हम नेक्स्ट बात करेंगे Prithviraj Chauhan versus Union of India tenth February 2020 honourable Supreme Court की ये जजमेंट है। और यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान, उन्होंने आर्ग्यूमेंट दिया कि भाई सुभाष काशीनाथ में जो डायरेक्शंस दी गई थी थ्री फोर और फाइव वो बिल्कुल ठीक थी। क्योंकि S C S T act के कई प्रोविजंस का यहाँ पर बहुत मिसयूज हो रहा था। उन्होंने साथ में यह भी आर्ग्यू किया कि गवर्नमेंट जो भी अमेंडमेंट लेकर आई है सेक्शन 18 ए के रूप में, जिसमें कि नॉन ऑब्स्टेंटे क्लॉज भी शामिल किया गया है means notwithstanding anything contained in this clause imparts the legislation to override the effects of any other legal provisions contrary to this under the same law or any other law. तो इस क्लॉज के अधीन सुभाष काशीनाथ की जजमेंट को जो नलीफाई किया है, वो गलत है। पर यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह दलील दी कि भाई हम जो है वो गवर्नमेंट की रिव्यू पिटीशन को ऑलरेडी मान चुके हैं। हाँ पर पृथ्वीराज के केस में, यानी पृथ्वीराज का जो भी 2020 का केस है, इसको एकेडमिक पर्पस से उन्होंने डिस्कस किया। और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर कुछ और मैटर्स को क्लैरिफाई किया। यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले डॉक्टर रामकृष्ण बलोठिया की लैंडमार्क जजमेंट को रेफर करते हुए यह हेल्ड किया कि भाई S C S T act की जो सेक्शन 18 है, उसको ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी वैलिड बताया है और यह आर्टिकल 21 का वायलेटिव नहीं माना गया। अब ये जो जजमेंट है, Prithviraj Chauhan versus Union of India, इसमें थ्री जजेस बेंच के द्वारा सुभाष काशीनाथ की जो जजमेंट थी टू जजेस बेंच के द्वारा दी गई थी, उसको काफ़ी हद तक ओवर रूल कर दिया गया, यानी सेक्शन थ्री फोर और फाइव को यहाँ पर ओवर रूल कर दिया गया। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर फर्दर यह भी क्लैरिफाई किया कि भाई section 18 of S C S T act वो सेक्शन 438 सीआरपीसी को एक्सक्लूड करता है, यानी आप एंटीसिपेटरी बेल नहीं ले सकते। पर अब इसका अर्थ यह नहीं है कि यह आर्टिकल 14 या फिर आर्टिकल 21 का वायलेशन है। यह मैटर पहले भी तय किया गया है कि सेक्शन 438 सीआरपीसी जो है वो आर्टिकल 21 से नहीं निकला। अरे भाई, जैसे यूपी में एंटीसिपेटरी बेल तो है ही नहीं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर यह भी क्लैरिफाई किया कि भाई सुभाष काशीनाथ में जिस प्रकार के प्रोटेक्शंस दिए गए थे एक पब्लिक सर्वेंट को, एक आम आदमी को, उसकी तो कोई आवश्यकता ही नहीं थी। क्योंकि यदि S C S T act का किसी तरह से अब्यूज होता भी है किसी प्रोविज़न का तो सेक्शन 482 सीआरपीसी में काफ़ी प्रोटेक्शन जो हैं वो आम सिटीजन्स को अवेलेबल हैं, जिसके बारे में कि भजन लाल और ज्ञान सिंह के केस में काफ़ी डिस्कशन हुआ है और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर गाइडलाइंस दी हैं। हर सिटीजन को वो एस सी एक्ट के एब्यूज होने पर एफआईआर क्वैश करवा सकते हैं। फर्दर ललिता भी अभी ओवर रूल नहीं हुआ है। चाहे सेक्शन 18 ए अमेंड हो गया है, उसके बावजूद भी ललिता ने जो कहा कि भाई कॉग्निजेबल ऑफेंस का मतलब यह नहीं है कि आप आँख बंद करके एफआईआर दर्ज करें। भाई फाइव एक्सेप्शंस अगर हैं तो उसमें प्रीलिमिनरी इंक्वायरी तो मस्ट है। चतुर यहाँ पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने सुभाष काशीनाथ केस में एससी एसटी एक्ट के मिसयूज को एक्नॉलेज करते हुए ऑनरेबल गुजरात हाई कोर्ट की पंकज डी सथार उस जजमेंट के अप्रोच को ना केवल अप्रिशिएट किया बल्कि अप्रूव भी किया। Further doctor N T Desai की जजमेंट और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की बलोथिया की जजमेंट और मंजू देवी उसको भी अप्रूव किया। किंतु यहाँ पर फर्दर उन्होंने यह भी क्लैरिफाई किया कि भाई सुभाष काशीनाथ को तो ओवर रूल किया जा चुका है और यह बताया कि भाई सेक्शन 482 के रूप में आज भी एफआईआर की क्वेश्चन करवाई जा सकती है। और ललिता के अकॉर्डिंग आज भी प्रीलिमिनरी इंक्वायरी करवाया जाना तो ज़रूरी है। भाई उसको ओवर रूल नहीं माना जाएगा सेक्शन 18 या 18 ए के कारण। Prithviraj Chauhan versus Union of India में यहाँ पर श्रेया सिंघल के केस का भी रेफरेंस दिया गया और ये आर्ग्यूमेंट प्रस्तुत किया गया कि भाई जिस प्रकार section 66 A of IT act वो आर्टिकल 19 1 ए को वायलेट कर रहा था तो उसे स्टक डाउन कर दिया गया। उसी तरह से सेक्शन 18 और सेक्शन 18 ए जो है वो राइट टू रेपुटेशन जो कि जनरल कैटेगरी के एक्यूज का होता है, जो अरेस्ट होते ही कभी वापस नहीं आता, उसको वॉयलेट कर रहा है तो उसे भी स्टक डाउन किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर चतुर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह माना कि no doubt right to reputation जो है एक फंडामेंटल राइट है, जिसे कि किरण बेदी से लेकर सुब्रमण्यम स्वामी के केस में एक्सेप्ट किया गया। बट क्योंकि यहाँ पर इनफ प्रोटेक्शन दिए गए हैं तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई यहाँ पर जनरल पब्लिक को डरने की ज़रूरत नहीं है।
यहाँ पर फर्दर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह भी क्लैरिफाई किया कि सेक्शन 18 ए जो है वो आर्टिकल 15 फोर के कारण भी वैलिड है, जो कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए स्पेशल प्रोविजन बनाने को कॉन्स्टिट्यूशन को अलाउ करता है। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह हेल्ड किया कि भाई आर्टिकल 142 के अधीन जुडिशियल लेजिस्लेशन के द्वारा आप आर्टिकल 15 फोर को इग्नोर नहीं कर सकते, यह सीधे सीधे इंक्रोचमेंट मानी जाएगी। चतुर, अब यहाँ पर एक और जजमेंट डिस्कस कर लेते हैं 2020 की Julie CJ versus state of Kerala. इसमें भी ऑनरेबल हाई कोर्ट ने यह क्लैरिफाई किया कि भाई सेक्शन 18 और सेक्शन 18 ए का जो बार है वो 437 पर नहीं लगेगा। यही बात honourable Himachal Pradesh high court ने सेक्शन 439 के संदर्भ में भी कही। फाइनली चतुर ऑनरेबल H.P हाई कोर्ट की जजमेंट को हम डिस्कस करेंगे। 14 सितंबर 2020 को ये बेहतरीन जजमेंट आई Amichand versus state of Himachal Pradesh. अब उसमें जो आर्ग्यूमेंट्स दिए गए उनको डिस्कस करते हैं। कोर्ट के समक्ष सबसे पहला प्रश्न ये आया कि अगर सेक्शन 18 या section 18 A S C S T act का इन्फोर्स हो गया है और उसके बावजूद जैसे ही किसी आम जनरल कैटेगरी के व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एंटीसिपेटरी बेल तो मिलेगा नहीं, क्योंकि सुभाष काशीनाथ तो ओवर रूल हो चुका है, तो जैसे ही एफआईआर लॉन्च होता है सेक्शन 3 4 5 के अधीन या नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस के अधीन, और वो कंसर्न्ड स्पेशल कोर्ट या मैजिस्ट्रेट के आगे सरेंडर भी कर देता है और बेल एप्लीकेशन सेक्शन 439 में पेश कर देता है, तो क्या मैजिस्ट्रेट या स्पेशल कोर्ट उसे डिक्लाइन कर सकता है? और दूसरा प्रश्न ये था कि भाई वो बेल एप्लीकेशन के साथ क्या इंटरिम बेल भी लगा देता है, तो क्या ऐसा करना सेक्शन 18 या section 18 A S C S T act को बाईपास करना माना जाएगा? यहाँ पर फिर ऑनरेबल H.P हाई कोर्ट में ऑनरेबल जस्टिस अनूप चितकारा जी ने सारे landmark judgments on bail jurisprudence को डिस्कस करते हुए यह कंक्लूड किया कि भाई इंटरिम बेल देना कोई कॉन्ट्राडिक्शन नहीं है। रादर अगर एक्यूज जो है वो आपके आगे आके सरेंडर करता है और कोर्ट सेटिस्फाइड है कि वो व्यक्ति नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस में इन्वॉल्व है, एफआईआर लॉन्च हो चुका है, तो कोई ऑप्शन नहीं है but to take him in deemed custody. और मैजिस्ट्रेट जो है वो इंटरिम बेल को नेक्स्ट डे पर पोस्टपोन नहीं कर सकता, क्योंकि बेल तो आपको केस डायरी और भी कई चीजें ध्यान में रखकर देनी होंगी, क्योंकि अरिनेश की गाइडलाइंस हैं यहाँ पर। लेकिन इंटरिम बेल तो आप सेम डे ही देंगे, क्योंकि यदि कोई ऑनरेबल व्यक्ति एक मिनट या एक घंटे के लिए भी जेल भिजवा दिया जाता है तो ये माइंडसेट बहुत गलत है, क्योंकि गीता में भी ये लिखा गया है कि एक डिग्निफाइड व्यक्ति के लिए उसकी रेपुटेशन को लूज करना मौत से भी बदतर है। इसलिए जुडिशियल मैजिस्ट्रेट को यहाँ पर बहुत सेंसिटिव होने की ज़रूरत है। यह बात संजय चंद्रा से लेकर Dattaram Guddi Kanti Balchandra versus state of Rajasthan, Siddharam Mhatre से लेकर सुशीला अग्रवाल में भी हेल्ड की गई। Amichand versus state of Himachal Pradesh में ऑनरेबल हाई कोर्ट ने यह हेल्ड किया कि भाई यहाँ पर सेशन जज साहब और ऑनरेबल हाई कोर्ट जो है वो लीगल ऑब्लिगेशन में है कि अगर कोई एक्यूज्ड आपके आगे सरेंडर करता है और एफआईआर में नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है तो इंटरिम बेल सेम डे ही देनी पड़ेगी सेक्शन 439 में ऑन मेरिट बेसिस पर। पर हाँ, आप ये मैकेनिकली और आर्बिट्रेरीली नहीं देंगे। चौदह नौ दो हज़ार बीस की इस जजमेंट में यह भी क्लैरिफाई किया गया कि भाई यह एक जुडिशियल ऑर्डर है और आप इसे रिजेक्ट भी कर सकते हैं, फिर आप उसे एक्यूज को मैजिस्ट्रेट या स्पेशल कोर्ट के आगे भेज सकते हैं। लेकिन अगर केस नहीं बनता और प्राइमा फेसी कोर्ट सेटिस्फाइड है, एक्यूज ने कोर्ट के आगे जो है सरेंडर भी कर दिया है, तो बेल एप्लीकेशन का ऑन मेरिट डिसाइड होना बहुत आवश्यक है और इंटरिम बेल तो आपको there and then same day ही देनी पड़ेगी। यह बात केवल S C S T act पर ही नहीं लागू होती चतुर, बल्कि पीनल लॉ पर भी अप्लाई होती है।
जी हाँ, आज हमने S C S T act 1989 की रिसेंट अमेंडमेंट्स और रिसेंट केस लॉज के द्वारा इस एक्ट की बारीकियों को समझने का प्रयास किया। आशा करते हैं कि हमारे दर्शकों को भी इससे काफ़ी जानकारी मिली होगी। ऐसी ही कुछ लेटेस्ट जजमेंट्स के साथ, न्यू केसेस के साथ आपके समक्ष एक बार फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद।